एक कहावत है कि कोई एक बार अगर फिल्मी जगत की चका चौंध में शामिल हो जाता है तो वो पूरी लाइफ इसी चका चौंध में रहना चाहता है और ये बात आम तोर पर एक्टर्स पर जादा लागू होती है लेकिन बीते कुछ सालों में कुछ ऐसी एक्टर्स भी सामने आई हैं जिन्होंने इस चका चौंध नाम और शोहरज सब कुछ छोड़ते हुए इंडरस्ट्री को टाटा बाई बाई कर दिया था इस लिस्ट में पहले नंबर पर आती हैं दंगल फैम जायरा वसीम जिन्होंने साल 2019 में बॉलिवूड इंडरस्ट्री को अलविदा कह दि दिया वो अलग बात है कि इनके इस डिसीजन पर ये भी निउस आई थी कि जायरा वसीम ने ऐसा इसलामिक कट्टर पंथियों के दबाव में किया था इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर आती हैं एक टाइम में जानी मानी बॉलिवूड और टीवी अक्ट्रिस रही सना खान जिन्होंने बॉलिवूड इंडुसरी को 2020 में बड़े बिजनसमेन और धार्मिक लीडर अनस सयद से निकाह करने के बाद अलविदा कह दिया अपने इंडुसरी चोड़ने पर सना खान ने कहा था कि मैं अपने शोहर अनस सयद से मिलने के बाद मेरा इसलाम के परती रोज़ाना जुकाओ बढ़ता गया मैंने इसलाम के बारे में और भी बहुत कुछ जाना और समझा और बस इसी कारण मैंने ये डिसीजन ले लिया जिस की मुझे बहुत खुशी है बता दे सना खान ने सलमान कान की फिल्म जैहो और अक्षिकुमार के फिल्म टॉलिट में काम किया था यहां तक कि ये बिग बॉस जलक दिखला जाओं और खत्रों के खलारी में भी नज़राई थी इस लिस्ट में तीसरे नमबर पर आती हैं भोजपुरी के बड़े नाम जैसे पवन सिंग खेसारे लाल यादव के साथ काम कर चिनी भोजपुरी एक्टरिस सहर अफशा जिन्होंने महस 26 साल की एज में साल 2022 में इंडरस्टरी को हमेशा के लिए छोड़ दिया इनके इस सदलनी लिए गए डिसीजन पर सभी को बहुत शौक्ट लगा था जिसका रिजन सफर अफशा ने बताया कि वो बीते कुछ दिनों से इसलाम से काफी प्रभावित हो गई थी और इसी कारण मैंने पूरी तरीके से इसलाम की तालीम को अपनाने का फैसला लिया जिसके लिए मेरा इंडरस्टरी छोड़ना बहुत जरूरी था बता दें इन्होंने अपने करियर में महंदी लगा के रखना थ्री और घातक जैसी ब्लॉक बस्टर फल में दी थी आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही ये भी कॉमेंट करके बताएं कि आप इन अक्टरस के इस बिग डिसीजन पर क्या सोचते हैं पुर्वांचा लाइफ की ऐसी ही लेटिस और चटपटी अपडेट्स और गॉसिप के लिए बने रहे हैं अपने फेवरिट चैनल पुर्वांचा लाइफ के साथ